आपके लिए लाए हैं हम खोवे की रिस्पी तो आज हम मुंफली के दाने से खोवा बनाएंगे और मुंफली हम ले लिए हैं इसे हमें पानी में 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखना है और देखिए इसे हम इस पानी में रख दे रहे हैं और इसे थोड़ी देर स्लीदीशंद सुलगा से करना है और देखिए हमारा पॉमपली रेडी हो चुका है और UP कडाही रखेंगे और इसमें डालेंगे च्छान जो दूड हम आधा लीटर लेखे हीं और अधा लिटर दूध हम इसका एभ्राइया से और देखिये हम अपना प इससे टोध होने लगा है और देखिये यह गरम होने लाए तब तक हम च्हिलका ऊतार लेंगे मौह प के दाने का रिस kennels को साफ करेंगे और देखिए दूर हमारा बिल्कुल उबल चुका है और इस तरह चलाना है ताकि नीचे लगने ना पाए और धीरे धीरे इसे पड़ियां से पकाना है फुल फ्लेम नहीं चाहिए और ये साफ हो गया है देखिए मुंफली का दाना हमारा और हमें इसे मिक्सर जार में ग्राइंड करेंगे तो हम अपना मुंफली इसमें सारा डाल दिये हैं और एक ग्लास के हिजाब से इसमें हम दूद डालेंगे यह छोटा सा क्लास है और यह देखिए पेश्ट हमारा मुंफली का रेडि हो चुका है बिलकुल और इसे हमें इस दूद में डालना है दूद हमा और इस तरह से सारा निकाल लिया हमने और इसे हम अब चलाएंगे पराबर इस तरह से चलाना है ताकि इसमें गुठली ना बने और जल्दी जल्दी इसको चलाते रहना है ताकि नीचे लगने भी ना पाए और गुठली भी ना बने इस तरह से देखिए हमारा यह बिलकुल काठा पेश्ट बन गया है और खोवा हमारा रेडी हो चुका है और इसमें हम इसका टोरी के हिसाब से इसमें हम देशी डालेंगे और इस तरह से इसे मिक्स करना है हमें चिकनाई लाने के लिए हमें इसका मात्रा जरूर डालना था तो इसलिए हमने डाल दिया है और यह हमारा ready हो गया है इसको भढ़या से Earाना है और मत के इसे बढ़या से एक जैसे करना है और चलाते रहना है इसे पढ़या से और इस असब कर ले आ है कि अपना और यह बिलकुल फयर कहुँए जैसे है और यह ready हो जुगा हे तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, सेयर चलो करिएगा और अगले वीडियो में बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा नमस्कार